इस विवेकर नर्सीना फ्रम फ्यूचर इन्हांस फ्रेंड्स तुड़ा आपके सामने एक ट्रिक करने जा रहा हूं मेजरीटी आप प्रोफेशनल्स यूज नहीं करते हैं और एक इजी काम को काफी तफ बना देते हैं तो आपके सामने एक Employee Data Workbook है और इसमें Multiple Seats है इसमें Employee Data के Basically एक Basic Information है जो अलग-अलग Zones के अलग-अलग Sheats में रखे हुए अब मैं North Seats में आता हूं और मैं मैंनेजर के पास discussion में के लिए जाता हूं तो मैंनेजर बोलते हैं कि Vivek मुझे ये सारे columns इसमें नहीं चाहिए जो हमारे required columns है उसी हमें दिखाना है तो वो क्या करते हैं वो बोलते हैं मुझे Reason को Hide कर दीजिए तो I am just hiding the Reason Reason को मैंने Hide कर दिया और वो बोलते हैं मुझे Designation भी नहीं चाहिए तो Let's Hide the Designation also Now Zender भी नहीं चाहिए तो ये उनको चार column चाहिए for some analysis तो उनको चाहिए ID, Name, Department और Date of Joining अब उन्होंने ये first sheet तो कर दिया बट हमारे पास अभी multiple sheets है अब आते हैं challenges तो अभी क्या करते हैं लोग एक-एक sheet में जाते हैं और manually जहां-जहां hide करना होता है उस column को करते हैं और अभी हमारे पास तो उसी 5 sheets अगर हमारे पास ऐसे 10 या 15 sheets होते हैं तो आज देखते हैं एक single click पे हम इस चीज को कैसे achieve कर सकते हैं तो मैं first sheet में जाओंगा and I'll select the first row, first row के जो हमारे desired column से उसे slate कर लूँगा the header part मैं करूँगा Ctrl-C से copy अब मैं second sheet पे जाता हूँ and shift press करने के बाद मैं last sheet को slate करूँगा तो shift press करने का benefit क्या होगा यह single row में यह मेरे बाकी sheet select हो गया अब मैं जाओंगा same process मैं first row में desired columns को heading को select करूँगा I'll just go to right click and paste special और paste special का shortcut है Alt-E-S मैं paste special में जाओंगा and I'll just go to column width मैं column width को करके I'll just press the ok button जैसे मैं ने ok button press किया तो जो first sheet में मेरे settings थे columns के same settings बाकी sheet में भी हो गया Now at the end मैं क्या करूँगा? मैं right click करके मैं कर दूँगा ungroup sheets Ungroup करते ही क्या हो गया? बाकी sheets जैसे पहले थे वैसे ही हो गया individual sheets तो इस काम को करने के लिए हमारे जो professionals होता है वो काफी time लगाते हैं I hope यह आपके काफी time को save कर पाएगा Friends अगर आपने हमारे YouTube channel को subscribe नहीं किया तो please subscribe that channel and press the bell button इसमें आगे आने वाले जितने भी videos होंगे उनके notifications आपको directly inbox में मिलती रहेगी Thank you and have a great day आपके लेगे